विश्व पर्यावरण दिवस पर आज हमारा फोकस ESG यानी environment all social and corporative governance theme में निवेश पर है। इस थीम में निवेश को लेकर कैसे मौके हैं, बता रहे हैं शरद।
जी बिल्कुल, आज जो है World Environment Day है और ESG इन्वेस्टिंग पे जो है टोटल फोकस रहने वाला है। अब देखिए यहाँ पे तो भारत का भी ESG जो इन्वेस्टिंग है वो अभी भी नेसेंट स्टेज में है, अभी भी स्टार्ट कर रहा है और पिछले दो साल में देखें तो नॉन ESG इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हुए हैं पोस्ट कोविड के बाद। 2025 तक जो है मानना है कि ESG के जो टोटल इन्वेस्टमेंट्स है वो वन ट्रिलियन डॉलर मार्क को जो है हिट कर सकता है। और इम्पॉर्टेंट बात ये भी है कि एसेसिबिलिटी का थोड़ा बहुत इशू हो जाता है, कंपेरेबिलिटी का और लीगल इश्यूज आते हैं क्योंकि अभी अभी जो है नए नए लॉज बन रहे हैं इस सेगमेंट में। अगर बात करें निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स में जिनका सबसे बेहतरीन ESG स्कोर आ रहा है तो ब्लूमबर्ग डेटा के हिसाब से अदानी पोर्ट्स, टेक महिंद्रा, इन्फोसिस, एमएनएम और डॉक्टर रेड्डीज आते हैं इस लिस्ट में। इसके अलावा म्यूचुअल फंड स्पेस में क्या चल रहा है ESG इन्वेस्टिंग का ये बताता हूँ मैं। लगभग 12 फंड्स हैं आपके ESG फंड्स के, AUM 10,000 करोड़ के ऊपर है मार्च के महीने में, लेकिन याद रखिए ये 16% का गिरावट भी देखने मिला था इस AUM में। और अभी भी जो है सेबी ने प्रपोज किया कि पाँच नए टाइप के जो स्कीम्स हैं ESG Theme में आ सकते हैं। और इम्पॉर्टेंट बात है कि रेगुलेटरी चेंजेस भी आ रही है जहां पे एक पॉजिटिव रिएक्शन देखने मिल सकता है ESG इन्वेस्टिंग का। स्टार्टअप में हुआ है, यहाँ पे देखें तो 2022 में 1890 मिलियन डॉलर्स का टोटल फंड रेज हुआ है और ईवी सेगमेंट में जो है फंडिंग की जो है अच्छी मूवमेंट देखने मिल रही है और हाल ही में जो है बहुत सारे नए यूनिकॉर्न्स पैदा हो सकते हैं जिसको हम सूनिकॉर्न्स कहते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे शरद आपका इस अहम जानकारी के लिए। और विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर लोगों में जागरूकता फैलाने के मकसद से देश के कई राज्यों में कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पर्यावरण संरक्षण की ऑनलाइन शपथ दिलाई। वहीं उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने पौधे लगाकर लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूकता का संदेश दिया। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी आज के दिन पौधे लगाए। तमिलनाडु में भी राज्य सरकार की ओर से पौधारोपण किया गया। वहीं कृषि और कृषि किसान कल्याण राज्य मंत्री ने भी लोगों से पर्यावरण को लेकर जागरूकता बढ़ाने की अपील की।
बेमौसम बारिश होना और ऐसी प्रकार से किसान के ऊपर कई बार आपदा की स्थिति आती है, तो इसके पीछे कारण है तो पर्यावरण की बदलती हुई परिस्थितियाँ। और इसके लिए भारत सरकार के द्वारा और आईसीआर के द्वारा लगातार प्रयास करके कई ऐसी वेराइटियाँ भी तैयार की है जो क्लाइमेट रेजिलेंट वेराइटियाँ हैं, जिसका किसान को जागरूक करने का भी काम किया जा रहा है, ताकि वह वैरायटी बोए जिससे कि आने वाले समय के अंदर किसानों को उस आपदा का कम नुकसान झेलना पड़े। इस पर भी सर, सरकार की ओर से लगातार प्रयास किया जा रहा है।